Hello and welcome to Bitinning साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। और आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉडकास्ट है इस पर्सपेक्टिव से कि आपने Bharat Web3 Association के बारे में सुना होगा। हम जब भी कहते हैं कि इंडस्ट्री से डायलॉग करें, डायलॉग कौन करता है? क्या कोई एक इंडिविजुअल करता है? क्या डायलॉग दो लोग मिलके करते हैं? डायलॉग जब भी आप किसी स्टेट के साथ या Government के साथ जब आप शुरू करते हैं, हर इंडस्ट्री का कहीं ना कहीं एक association होता है। आपकी नाराजगी है association के द्वारा बताई जाती है, आपकी खुशी है आप association के द्वारा बात करते हैं।
हिंदी नो हिंदी।
वेब थ्री के अंदर या जो एक crypto का पूरा ecosystem आप कहते हो या वेब थ्री कहते हो, हमेशा से एक कमी रही, और वो कमी थी कि एक राइट association का ना होना। वो association जो अपनी बात आगे रख सके, अपने पक्ष को रख सके, अपनी नाराजगी को लफ्जों में जाहिर कर सके, अपने कंसर्न्स को बता सके और ये बता सके कि ये इंडस्ट्री सिर्फ पॉन्जी या ये सिर्फ इंडस्ट्री सिर्फ बैड एक्टर्स या वो अखबारों की हेडलाइन नहीं है जो हम पढ़ते हैं। association का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और मुझे खुशी इस बात की है कि हमारे साथ आज जो है दीपक चिनॉय जी हैं, जो कि Web3 association को लीड कर रहे हैं। और दीपक जी से मैं बहुत सारे सवाल पूछूँगा कि क्या इस टाइम Government का पर्सपेक्टिव है, डायलॉग्स किस लेवल्स पे चलते हैं, किस तरह का टेक है Government का, क्या उनके कंसर्न्स हैं, उन कंसर्न्स को मीट आउट कैसे कर रहे हैं, association को में कौन-कौन है, ये सब तो हम क्वेश्चन पूछेंगे। लेकिन पहली बार I think ये पॉडकास्ट पे India के अंदर पहले आपने किए होंगे, लेकिन I think हमारे साथ ही पहली बार आ रहे हैं, तो हमारे पास कुछ बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दीपक जी के लिए। दीपक जी, पहले शुक्रिया आपका कि आप इस चैनल पे आए, हमारे चैनल पे आए। और आज मैं चाहता हूँ सबसे पहले कि हम हमेशा एक सवाल पूछते हैं हर इंसान से जो हमारे चैनल पे आता है, भाई आपकी जर्नी कैसे शुरू हुई इस वर्चुअल डिजिटल एसेट स्पेस में, और आप, आप, आपने कब ये डिसाइड किया, या क्या वो इंसेंटिव था या क्या वो मोटिवेशन थी कि यार इस एक association होनी चाहिए और उसे लीड करने वाला कोई होना चाहिए और अपनी बात रखने वाला चाहिए। So please will be happy to know about it.
तो अगर आप देखें Kashif, तो मेरे ख्याल दो साल ढाई साल पहले की बात है कि किसी मेरे एक दोस्त ने कहा था भाई हम एक प्रेजेंटेशन कर रहे हैं वेब थ्री के लिए, उनको कोई association बनाना है।
हम्म।
और मेरा मेरा जो ज़िंदगी है उसके लगभग सैंतीस साल तो एसोसिएशंस में गुजरे गुजरे हैं।
अच्छा, इंटरेस्टिंग।
तो पहले एक होती थी association of Indian engineering industry, वो बन के उसका नाम चेंज हुआ, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंजीनियरिंग इंडस्ट्री बना, फिर वो कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री बना, फिर उस वहाँ से मुझे society of Indian automobile manufacturers में एक्चुअली दिया गया था।
जी जी।
और फिर मैं थोड़ा सा टाइम Government के साथ साढ़े पाँच साल मैंने नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, वो भी एक तरीके से स्किलिंग का एक association के तरीके से था, और फिर मैंने फिक्की हेड किया था।
जी जी।
लेकिन इन सारों जो आप कहते हैं कि इनिंग्स में अगर एक बड़ी अजीब ही कनेक्टिंग फैक्टर था।
जी जी जी।
तो मैंने ए आई ई आई में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT committee शुरू की।
ओके ग्रेट
जब वो सी आई आई हुआ था तो 1998 में मैंने अपनी फ़र्स्ट ई कॉमर्स कॉन्फ्रेंस की थी 1998 मेरा फ़र्स्ट जो प्रेजेंटेशन है 1998 में अगर उसको ई कॉमर्स निकाल करके उसको crypto या वेब थ्री करेंगे तो बड़े आसानी से पास ऑफ़ हो जाएगा।
हाँ हाँ।
उसको ए आई बोलेंगे तो और आसानी से पास ऑफ़ हो जाएगा।
जी जी।
और फिर जब मैं एस I am में गया था तो फिर मैंने हेल्थ केयर में भी काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए थे। फिर एस I am में गया था वहाँ पे भी मैंने डिजिटल इनिशिएटिव्स किए थे कि फास्ट टैग का जो पूरा कॉन्सेप्ट हम लेते हैं हमने हम उनको ले गए थे आई ट्वेंटी सिक्स में कनाडा में उनको आई ट्वेंटी उनको दिखाया था कि ये देखो ऐसे जाते हैं। सिंगापुर ले गए थे कि देखो कैसे कंजेशन चार्जेस वगैरह होते हैं इसका। और फिक्की की भी मैंने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी फॉर्म की थी और उसके जब चेयरमैन थे अनीश शाह जो महिंद्रा में है और मेरे ख्याल दो दिन में अनीश शाह तो फिक्की के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं।
That's amazing
तो ये मेरी जर्नी एक तरीके से थी और जब मैं वहाँ बैठा हुआ था तो मैंने वैसी बात चल रही थी मैंने कहा देखो crypto की association तो नहीं चलेगी। तो इसको थोड़ा ब्रॉड बेस करते हैं इसको वेब थ्री देखते हैं वेब वन वेब टू सब जब एक्सप्लेन कर रहे थे ना crypto तो कहते थे web one web two decentralise ये मैंने कहा फिर उसको वेब थ्री बनाइएगा और ये Bharat web three Indian association बनाएँगे। तो जो मेरा दोस्त था उसको तो कॉन्ट्रैक्ट मिला नहीं। बिकॉज़ ये सारे जो कंपनीज़ थे वो किसी को association चलाने के लिए सेक्रेटेरिएट ढूंढ रहे थे। तो थोड़े दिन बाद लोगों ने मेरे पास आके भाई यार वो हम एक association बना रहे हैं आप उसमें थोड़ा सा हमारी मदद कर दो। मदद क्या करना है? नहीं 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 आप जरा थोड़ा you know उसको we need a face right तो पता नहीं मेरा चेहरा कैसे परसीव करते हैं Government या कुछ करते हैं। तो मैंने कहा देखिए वेब थ्री प्रमोट कर सकते हैं cryptocurrency वेब नहीं प्रमोट कर सकते। तो हमने उसी टाइम एक पूरा एक पूरा कॉन्शियस डिसीज़न लिया था कि हम उसको करेंसी नहीं बोलेंगे हम उसको वर्चुअल डिजिटल एसेट्स बनाएँगे। और मार्च इस साल में छः मार्च की मेरे ख्याल तारीख है आ, मैंने इनको ज्वाइन किया और हमने फिर सब लोगों को इकट्ठा किया। नवंबर 22 में ये association बनी थी। और मार्च से जो मेरा जो एजुकेशन हुआ है मुझे जो इसमें जो एक तरीके से एक्सपोजर मिला है और सीखने को मिला है। और सबसे बड़ी बात है कि जैसे आप लोगों से मिल रहा हूँ लेकिन इसमें जो यूथ की जो एनर्जी है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है।
जी जी जी।
और अगर आप इस पॉडकास्ट को सुन रहे हैं और आप इस इंडस्ट्री में मेरा तो आपसे एक ही एक ही मैसेज है कि आप निराश ना होइएगा और India छोड़ के मत भागिएगा। India में ही करिएगा ठीक है?
जी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट है। दिलीप जी आपकी से बात करके ये लगा कि आपको इस बात में बहुत इंटरेस्ट है कि जब कोई चीज बिल्कुल शुरुआती दौर में होती है, कोई शुरुआती दौर में ई कॉमर्स था, शुरुआती दौर में उबर था, शुरुआती दौर में एयरबीएनबी था, हमेशा आईब्रोज रेज होती है Government की कि ये कैसे पॉसिबल है, ये क्या हो रहा है, ये टेक्नोलॉजी में डिसरप्शन कैसे हो रही है। जैसे आज एआई पे बात हो रही है, अभी crypto पे होती थी, अब एआई पे शुरू होगी चर्चा। मुझे लगता है आपकी शायद ये लाइफ का ये गोल रहा है कि जब चीजें बहुत ही शुरुआती दौर में हो तो उन्हें जब जब उनकी सबसे कम अंडरस्टैंडिंग हो, that is the time when you said कि नहीं, let me take it up, let me learn it, let me understand more about it and let's form an association and put our point across.
बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक एक थोड़ा सा उसको मैं ट्विस्ट देना चाहता हूँ, हम्म। क्योंकि मैं तो सीआईआई में या एआईआई में हम्म। काम कर रहा था और एक्चुअली मेरी जो सेकंड जॉब थी, राइट, वो केबल टीवी इंडस्ट्री में थी।
हम्म। हम्म।
ठीक है, अगर आप उन्नीस सौ बयासी या तिरासी में देखें तो आज जो आपको चैनल्स हैं वो नहीं मिलते थे। India में खाली चार शहरों में एक एक चैनल था
हम्म।
और जो लोग दूर दराज रहते थे वो कुछ नहीं देख सकते थे, तो हम एक हेडन लगाते थे, हेडन में वीडियो लगाते थे, सब कनेक्ट करते थे।
जी जी
और जब वो इंडस्ट्री थोड़ी मैच्योर होने लगी ना, जब ही हमारा ये कॉपीराइट और वो हुआ था और ये जो वीडियो पायरेसी का उसके बाद ही शुरुआत हुई थी, तो उस टाइम भी मैं, मैंने मेरे को नहीं पता था क्या है। आईआईटी में मेरा एक दोस्त था, उसने कहा मेरा दोस्त है कंपनी कर रहा है, आप ज्वाइन करके देख लो क्या हो रहा है। मैंने कहा देख लेते हैं। फिर पूरे India में घूमने का तो, तो वो एक तरीके से जब मैं सीआईआई और एआई में गया था तो वो मुझे कोई भी कमेटी दे सकते थे। इत्तेफाक से IT committee आ गई, ठीक है, और जब IT committee आ गई फिर you know telecom committee भी आई थी।
हम्म।
हमने पहले ओवरले नेटवर्क का हमने प्लान बना के Government को दिया था, मोबाइल के जो N T P one, N T P two में से, तो मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा था और उसका एक मौका मिला।
जी जी।
चाहे वो अगर मेरे बॉस या जो दास है डायरेक्टर जनरल, वो सोचते थे कि चलो ये करेगा, इसको अंडरस्टैंडिंग है, या या इत्तेफाक जो भी है पता नहीं, बट यही कहानी है।
जी जी। एब्सोल्युटली। तो सर थोड़ा सा ये बताइए कि Web3 association है क्या और इस बॉडी के अंदर कुछ मेजर अगर आप बता सके मेंबर्स कौन है और अभी ये कहाँ तक पहुंची है?
तो अगर आप देखें तो जो Bharat Web3 Association है, एक तरीके से वेब थ्री में जो प्लेयर्स हैं, हाँ, उनका एक संगठन है।
जी।
शुरुआत तीन फाउंडिंग मेंबर्स ने किया था। आप देखें हाइक जो एक मैसेंजर है, बट उनका गेमिंग भी प्लेटफॉर्म है, वो NFTs लाने की कोशिश कर रहे थे उस टाइम।
जी जी हाइक।
दूसरा कॉइन स्विच और कॉइन डीसीएक्स है, दो एक्सचेंजेस हैं, ये या ठीक है, तीन तीनों यूनिकॉर्न है।
जी जी यूनिकॉर्न है। इनफैक्ट तीनों यूनिकॉर्न है।
<laughs> तो फिर और कंपनीज आए जैसे पॉलीगन है, कॉइन बेस है, तो ये layer one, layer layer zero, layer one वाले जो हैं लेयर टू कंपनीज वो मेंबर्स बने।
जी जी।
फिर वॉलेट प्रोवाइडर्स जो दूसरे हैं, लिमिनल हो या, या, या जो अगर आप देखें तो इनके जो अलाइड वाले हैं एक्सचेंजेस तो काफ़ी जेड पे, वजीरेक्स, अंक अंक काफ़ी और गोइटस काफ़ी और अभी Government ने हमें ये कहा है कि भाई सारे जो एफ आई यू रजिस्टर्ड है उनके बाद में एक थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन करो, तो हम we are approaching all the F I U registered entities who are not members here.
जी लिमिनल।
हाँ
तो अगर किसी कोई, अगर मैं एक प्रोटोकॉल बनाता हूँ which is good enough and which has a Indian person in charge of that protocol, भले ही वो India में रजिस्टर्ड नहीं है, वो क्या Bharat Web3 Association का पार्ट बन सकते हैं? अगर बन सकते हैं तो कैसे बन सकते हैं?
बिल्कुल बन सकते हैं। हमारे तीन तीन लेवल्स ऑफ मेंबरशिप है एक्चुअली, फाउंडर्स को छोड़ करके, एक गोल्ड है, एक सिल्वर और एसोसिएट है। अगर आपको फंडिंग मिल गई है और आप अगर इस्टेब्लिश्ड हो तो हम आपको इनकरेज करते हैं कि आप सिल्वर में आइएगा। अगर फंडिंग मिल गई और इस्टेब्लिश ना हो और बूटस्ट्रैप कंपनी हो तो आप एसोसिएट मेंबर्स, एसोसिएट मेंबर्स में अलग अलग कैटेगरी है। हम इंडिविजुअल्स को भी मेंबर्स बना सकते हैं अगर वो कुछ अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। बड़ा सिंपल है, secretariat at Bharat web three association dot com में ईमेल डालिएगा, we'll get in touch with you. और जैसे आपका एक तरीके से इंटरेस्ट है, आपको हम एक्चुअली उसी मेंबर लेवल के रखते हैं, जैसे कि you know audit companies है, क्विल ऑडिट्स, टैक्स नोड्स, कॉइनेक्स, काफ़ी अलग अलग जो पूरे उसमें है। अभी nft प्रोवाइडर्स भी आ रहे हैं, लॉ फर्म्स भी, अभी तीन लॉ फर्म्स भी मेंबर्स बने हैं। मेरे ये एक ड्रीम है, मैं कह रहा हूँ कि जो बड़े अजीब से एक बात है कि अगर आप देखें दुनिया में वेब थ्री भी एक स्टार्टअप ecosystem है। वेब थ्री के अगर आप मीडिया देखें, राइट, जैसे आपकी कंपनी है, मीडिया कंपनीज भी Indian head led and Indian owned companies है और उनका कोई फोरम नहीं है, तो उनको भी बुला करके उनको एक प्लेटफॉर्म दें और you know just as an associate या फिर हम सोच रहे हैं उनको कैसे करने के लिए, ये I want ये करने के मेरे
जी जी। जी।
फायदा क्या है किसी मतलब किसी के लिए आपके साथ जुड़ने?
तो देखिए देखिए ऐसा है कि अगर आप
मैं क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ because I think volume के Pranav ने अभी क्वेश्चन ये पूछा कि किसी को क्या फायदा मिलता है association को ज्वाइन करने से?
देखिए सबसे बड़ी बात, अगर आप किसी association के मेंबर नहीं हो तो आपको ये बात पता नहीं होगा कि association का क्या एक तरीके से रीज़न होता है, क्या होता है। जो बी डब्ल्यू ए के जो मकसद है वो तीन, एक तो हमें एक तरीके से इस इंडस्ट्री को प्रमोट करने का है। मेरा बहुत ही स्ट्रॉन्ग या मजबूत एक तरीके से सोच है कि India वेब थ्री में लीडर बन सकता है, क्योंकि हमने वेब वन वेब टू का एक जो अवसर है वो खो दिया। तो वो तो याहू ले गया, वो इंडियन हेडेड था बाय the way Yahoo. और आप गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट देखें या एप्पल देखें, उसमें जो सारे सी टी ओज हैं, सारे प्रोडक्ट हेड्स हैं, इंडियन है, और उनका अगर एक कंपनी ले तो उनका एक कंपनी का टर्नओवर India के टोटल IT के टर्नओवर के लगभग बराबर है या थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। तो वेब टू में भी हमने खो दिया। अब वेब थ्री जो है डिसेंट्रलाइज्ड, डेमोक्रेटाइज्ड, you know, transparent, ये जो है ये India could be the leaders. जैसे आईबीएम सुपर कंप्यूटर में लीडर था, लेकिन पैरेलल प्रोसेसिंग में परम और सीडैक और हम लीडर्स थे। तो अगर हम ऐसे एक एनवायरनमेंट यहाँ पैदा करें तो यहाँ पे डेवलपमेंट हो, तो इस मकसद से हम सबको साथ लिए गए।
अच्छा।
दूसरा जो है कि इसमें बहुत काम करना है, हमने Government को एजुकेट करना है, इंडस्ट्री को एजुकेट करना है। बहुत ही अगर आप देखें IBW में तो मेरे सात या आठ इंडस्ट्री एप्लीकेशंस हैं, बाकी सब पूरे you know इस सेक्टर को crypto के या टोकन्स या उसके उसके और ये वेब थ्री का काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। और एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क लाना जिसमें अगर आप इसके मेंबर बनोगे, अगर आपको रेगुलेटरी पे कोई परेशानी रही, ऑन रैंपिंग, ऑफ रैंपिंग, क्या हम India में कंपनी एस्टैब्लिश कर सकते हैं, हमें मेरे you know जो भी कुछ आपको जो इश्यूज हैं उसको हम सॉल्व करने की प्रयास करते हैं।
तो दिलीप जी, जब आप Government के सामने बैठते हैं अक्रॉस द टेबल और डिस्कशन शुरू होती है, आ, किस तरीके का डिस्कशन होता है? क्या उनके कंसर्न्स जो होते हैं वो किस तरीके के मेजर कंसर्न्स है? कंसर्न्स तो बहुत सारे होंगे, बट जो जनरल कंसर्न्स रहते हैं हर बार डिस्कशन में वो आते हैं, वो कंसर्न्स कौन से हैं जो आप एड्रेस करते हो और हमेशा हर मीटिंग में आते हैं? और जनरली आप डायलॉग किस तरीके का, क्या ये वन वे है या टू वे है, ये किस तरीके का डायलॉग होता है?
तो अगर आप देखें ना, Government जैसे हम सोचते हैं Government एक एंटिटी नहीं है, Government अलग अलग एंटिटीज होते हैं, ठीक है। लेकिन जो इसमें अगर आप देखें India एज अ कंट्री की जो कंसर्न्स थे वो एक तरीके से जी ट्वेंटी में जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने, हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था कि जी ट्वेंटी का crypto ट्रैक है, उन पर उनके लगभग तीन या चार कंसर्न्स थे। पहला था कि ये crypto में जो ट्रेडिंग होता है, ठीक है, वो क्या इकोनॉमी को डिस्टेबलाइज करेगा, क्योंकि उनके माइंड के पीछे वो S V V bank, F T X वगैरह वगैरह थे, उनके माइंड में ये थे।
Absolutely. Hmm.
दूसरा, हाँ, और, और अभी यू नो, और अगर आप देखें तो दूसरा ये था कि आ, क्या ये डॉलराइजेशन ऑफ इकोनॉमी हो जाएगा, जैसे अभी अर्जेंटीनियन प्रेसिडेंट ने बोला था, तो स्टेबल कॉइन्स नहीं, डॉलराइजेशन, लोग crypto इंडियन रुपी दे के डॉलर खरीदेंगे और सारा इंडियन रुपी जाएगा।
Terra Luna, stable coin.
ए, हाँ ठीक है।
और टर्की में होता है ऐसा ऑलरेडी।
तीसरा उनका था, ये बहुत ही बड़ा था, क्योंकि अगर आप देखें तो जब वो बैंक्स कोलैप्स किए थे या एक्सचेंज कोलैप्स किए थे, सारे जो इंडियंस थे उन्होंने किसको पिटिशन किया? Government को। खरीदने के लिए तो वो Government के भी नहीं जाते <laughs> लेकिन जब कोई प्रॉब्लम होता था Government हमें बचाए, तो फिर वो यू नो इसको हम बोलते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन और एजुकेशन। और वो इसलिए मैं मैंने आपसे पहले बात की थी ना कि मैं आपके साथ टाई अप करना चाहता हूँ उसको एजुकेशन के लिए।
I, I think uh, I'll be I'll, it'll be an honor.
तो ये तीन, ये, ये तीन चीजें हैं जो, जो Government को बहुत ही ज्यादा कहते हैं। और फिर उसके साथ जो एफ टी एक्स का एक्सचेंजेस का जो था कि अगर, अगर एक्सचेंज कस्टोडियन भी हो, यू नो ट्रेडर भी हो, तो उसको कैसे अगर आप देखें। और जो I am F और एफ एस बी के जो पेपर आए थे, आप नेट से देख सकते हैं, उनमें बिल्कुल साफ लिखा हुआ है क्या कंसर्न्स है और वही कंसर्न्स है।
Right.
और सबसे बड़ा जो कंसर्न है इसमें, क्योंकि मैंने तीन ही बोला, चौथा जो सबसे बड़ा कंसर्न है वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग का। क्योंकि अगर आप देख रहे हैं इसराइल हमास के बीच जो हो रहा है उसमें सारा ये किया गया है, crypto के बारे में कहा गया है। और अब आप देखें तो काफ़ी मनी लॉन्ड्रिंग और, और इसका तो एफ ए टी एफ ने भी एक रेगुलेशन बना दिया है, सारे जो India में ट्रेडर्स हैं, एक्सचेंजेस हैं, उनको भी एक एफ आई यू कंप्लायंट बना देगा। तो ये, ये चार कंसर्न्स मेजर Government के हैं।
Right. Uh, Dilip ji, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब हम कहते हैं Bharat Web3 Association, तो वेब थ्री के अंदर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, उन प्रोजेक्ट्स के पीछे फाउंडर हैं और एक जब हम उन प्रोजेक्ट्स को देखते हैं उसमें वीसी भी है, एक बिजनेस डेवलपमेंट टीम भी है। यूएस के अंदर एक डिबेट छिड़ी हुई है कि crypto needs to be divided primarily into three parts, stable coins, commodity and then securities. तो हमने ये देखा कि काफ़ी सारे जो वेब थ्री के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको वहाँ एसईसी कह रहा है कि ये सिक्योरिटीज हैं और एक बार कमोडिटीज वर्सेस सिक्योरिटी की डिबेट चल रही है। दिलीप जी, मेरा आपसे ना एक आई डोंट नो आपका एक टेक चाहिए कि India के अंदर जितने भी कंसर्न्स आज तक आए हैं वो आरबीआई के थ्रू आए हैं और आरबीआई टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ crypto के ऊपर एक अपना नजरिया पेश करता है, चाहे वो रिटन में या वर्बली या टेलीविजन पे। सेबी का आप देखते हो कि अभी तक कोई ज्यादा ना उनकी तरफ से कोई उनके विचार या उन्होंने कोई एक्सप्रेस ज्यादा अपने ओपिनियन नहीं कर रहे हैं crypto पे, जबकि दुनिया भर में सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशंस के जो नजरिया आ रहा है वो ज्यादा एसईसी की तरफ से आता है। यहाँ सेबी की कोई ज्यादा खास ओपिनियन नहीं है crypto पे। कभी आपको ऐसा फील होता है कि सेबी से भी आपका अभी तक कोई डायलॉग हुआ है, या आपको लगता है कि सेबी को थोड़ा सा प्रोग्रेसिव अप्रोच अपनानी चाहिए और इस इंडस्ट्री को और क्लोजली वॉच करना चाहिए कि कल की कंपनीज ऑन चेन बन रही हैं, उन वो जरूरी नहीं है कि कंपनी रजिस्ट्रार के पास जा रही है, यही तो टेक्नोलॉजी है।
तो देखिए ऐसा है, एक तो जो कंपनी जब बनती है you to register a company, तो वो डिपार्टमेंट ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स उनके साथ रजिस्टर करना पड़ता है।
बिल्कुल। जी।
अब जैसे आपने कहा कि यूएस में डिबेट है, कमोडिटी है, सिक्योरिटी है। अगर देखिए, if all tokens are securities, why is Bitcoin not a security?
hmm. Hmm.
Right? US regulators, SEC doesn't take Bitcoin as a security,
Yeah, they, they, they somewhere there is a consensus की commodity की उसमें digital commodity.
but commodity exchange commodity नहीं करता।
So हाँ, at least there is a debate.
सो ये ऐसा है कि इस तो, तो इसके लिए, इसके लिए जो मैंने आपको बोला था, हम क्या कर रहे हैं, यूरोपियन crypto इनिशिएटिव के साथ, ईयू crypto इनिशिएटिव, कनाडा वगैरह सब कंट्रीज के साथ हम एक global taxonomy of virtual digital assets तैयार कर रहे हैं।
हाँ,
How do you classify them? जैसे आपने स्टेबल कॉइन्स बोला, you know whatever it is, एक वो, क्योंकि अगर आप टोकन्स में जाएँ और आपने कहते हैं यूज केसेस, आपने खाली स्टेबल कॉइन्स का यूज केस बोला था, बट अगर आप शिप को टोकनाइज करें या रियल एस्टेट को टोकनाइज करें या आर्ट को टोकनाइज करें, ये तो सेबी का नहीं है ना, ये तो उनका कमोडिटी का नहीं है। तो एक तरीके से वो जो उसका रेगुलेशन है, उसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या होना चाहिए, एक तरीके से उसको देखना है। नहीं रेगुलेट करेंगे जो उस सेक्टर का एक है, एक, एक पूरा रेगुलेशन बना। अगर अगर माइका भी देखें तो खाली वो तो, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स और एक्सचेंजेस उसके ऊपर है, वो काफ़ी कुछ अभी नहीं हुआ है। तो और दूसरा है कि एग्जिस्टिंग लॉज को मॉडिफाई करें, स्टैम्प ड्यूटी एक्ट अमेंड कर दो, you will take care of tokenization of real estate, real estate.
बिल्कुल
So यही, यही जो है, अगर आप देखें तो अप्रोप्रिएट टाइम पे जब भी फाइनेंस मिनिस्ट्री या Government एक डायरेक्शन देगी, ठीक है, उसको देख सकते हैं। अभी तो कंफ्यूजन है ना कि सिक्योरिटी है कि कमोडिटी है। वैसे India में तो दोनों कमोडिटी और सिक्योरिटी सभी के अंदर है, तो डिफरेंस
दोनों, यस एग्जैक्टली। सो तो ये India के अंदर ये यूनिक है because in
but is it is it is it a security, is it a is it a because they not issued here, no. Indian issued token एक था वो बाहर चला गया ना अभी, मैटिक।
हाँ, मैटिक, बट then जैसे आपने, जैसे हम
NFTs का क्या करोगे, जो nft जब इशू होंगे उसका क्या करोगे आप?
राइट, हमारा आपने एक शुरू में शायद ऑन कैमरा या हमारी पहले एक बात हुई जब हमें, मैंने एंट्री ली थी कि India से मत जाओ बाहर।
हाँ,
वो जब India से बाहर मत जाओ और किसी ने India के अंदर प्रोजेक्ट करना है तो प्रोजेक्ट मींस एक कंपनी फॉर्म हो रही है, एक वीसी फंड कर रहा है, उसको एक प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर रहा है, तो शायद वो कंपनी की ही डेफिनेशन में सिक्योरिटीज की डेफिनेशन फॉल हो जाता है। अ, तो उसको किस, लेकिन वो एग्जैक्टली कंपनी की तरह ऑपरेट नहीं करता बिकॉज वो ऑन चेन है और उसके काफ़ी सारी जो यूजर्स हैं वो बाहर हैं, ऑन चेन एक्टिविटी है। तो बहुत सारी ऐसी क्लैरिटी अभी यूएस में भी नहीं आई है, वहाँ डिबेट है कमोडिटीज और सिक्योरिटीज को लेके। क्या इस तरह की चर्चा यहाँ होती है अक्रॉस the table?
बिल्कुल होती है ना, वही तो हमारा काम है।
जी।
अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या आपको कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो हम Government के पास जाते हैं। और Government के दो या तीन तरीके के अप्रोचेस हैं। जैसे हमने अभी मीटी के सामने एक राउंड टेबल किया था। अगर आप देखें यूज केस एप्लीकेशन में सीडैक India में Government एंटिटी है, बहुत काम कर रहा है, ठीक है। अब प्रॉब्लम यह है कि सब लोग प्राइवेट blockchain पे जा रहे हैं, कोई पब्लिक blockchain पे कम जा रहे हैं, क्योंकि that is the regulatory uncertainty और यू नो देयर, ओके, ठीक है। अब आरबीआई भी कह रहे हैं कि can we use CBDC as a token for you know on chain activity, ठीक है। उसमें देखना पड़ेगा क्या है क्या नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इसी के जो जो क्लैरिटी चाहिए, अभी लोग ने कहा कि भाई अगर मैं यूएस में नहीं जाता हूँ, डेलावेयर में नहीं इनकॉर्पोरेट करता हूँ, मैं यूएस की वीसी फर्म नहीं फंड करेगी। But then there are US VC firms who are funded the unicorns India में, उनसे बात कर रहे हैं कि भाई why, you know, why you putting them there, going to the government and addressing. और काफ़ी राजीव चंद्रशेखर जी जो Bangalore के हैं, उन्होंने भी एक तरीका हम घर वापसी का एक वो बना रहे हैं। तो ये यही प्रोसेस है, इसलिए एसोसिएशंस बनती हैं और इसलिए मैं कहता हूँ कि जितने लोग हमें ज्वाइन करेंगे उतनी हमारी ताकत होगी, और जितना आप टाइम इन्वेस्ट करोगे association में उसका एक्सपोनेंशियल रिटर्न आपको आएगा।
या, मुझे उसी रिलेटेड जैसे Kashif भाई ने पूछा तो उसी रिलेटेड एक और क्वेश्चन आया था कि कुछ एक्सचेंजेस हैं जिनको India में बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है because of the one percent TDS. The volumes of Indian exchanges from all time high are hundred x below and lower, getting lower and lower every day as we count. उसी के कारण एक्सचेंजेस को बहुत बड़ा, जो crypto एक्सचेंजेस थी जो बहुत अच्छा प्रोग्रेस कर रही थी तो 2020 के बाद उनको एक बहुत बड़ा धक्का लगा है। So does Ministry of Commerce and look, other government entities look at these as businesses and understand उनकी भी uh, problems को समझते हैं उस तरह से, या फिर they are just concerned about uh, uh, the people who are invested there and you know things over there?
नहीं, वो बिल्कुल ही बिजनेस समझते हैं, इसलिए तो एफआईयू के साथ 28 एंटिटीज लिस्टेड है एफआईयू के साथ, बिल्कुल uh, समझते हैं। देखिए, जब 2022 में जब ये एक तरीके से बजट में इसको अनाउंस किया गया था, उस टाइम और जो यहाँ पे रेगुलेशंस थे या A I M L, E I U का जो था, ठीक है, वो बने नहीं थे। तो उस टाइम ये था कि भाई अगर कोई कहता कि आपने क्या किया एज Government, तो कहेंगे भाई देखिए हमने टैक्स लगा दिया, टीडीएस लगा दिया, हमारा ये था कि डिस्करेज करो उनको वो। लेकिन जैसे ही ये रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनता है और ये और, और एक्चुअली अभी ही मिनिस्ट्री ने एक जवाब दिया था कि जो फॉरेन एक्सचेंजेस जो आएँगे उनको भी, उनको भी एक तरीके से रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में, अ, लाएँगे।
उनको भी
बिटवीन द लाइन, सॉरी मैं आपको यहाँ रुकूँगा सर, बहुत एक अच्छा पॉइंट आपने याद दिला दिया, अ, मेरे दिमाग। मिनिस्ट्री ने अपने रिप्लाई में ये बोला लेटर में कि हम, अ, रजिस्ट्रेशन का, अ, कंप्लायंस उन पे भी ये लागू है एफआईयू की, चाहे वो यहाँ रजिस्टर करे या नहीं करे, एंड हम इनकरेज करेंगे या हम इनिशिएशन कर रहे हैं प्रोसेस का कि जो उनको रजिस्टर करना पड़ेगा यहाँ पे। वो ये भी लिख सकते थे रिप्लाई में कि हम बार कर रहे हैं या बैन कर रहे हैं फॉरेन एक्सचेंजेस को। What, what is your take on that reply in the parliament that came recently?
EPNS is excited to announce that we are now Push Protocol. We launched EPNS in 2020 with the backing of Web3's leading developers, investors, and builders. To date, we have powered the world's largest notification network on Ethereum. Now, EPNS is evolving beyond Ethereum and beyond push notifications. Introducing Push Protocol, the multi-chain communication stack for Web3. Push is building a suite of products to enable notifications, chat, ads, streaming, and more. The Push token is the critical piece of the Push Protocol, securing, governing, and incentivizing all ecosystem participants. Push Protocol is the missing piece of Web3. Found. Join us at push.org.
तो अगर आप देखें तो ये Government का जो पार्लियामेंट में आंसर्स होता है ना, उसको बड़े केयरफुली देना चाहिए, बिकॉज एक टाइम अपने पार्लियामेंट में कुछ कह दिया ऑन रिकॉर्ड, और अभी देखिए अभी जो इलेक्शन सीजन आ रहा है, ठीक है, और you can not ban, you can देखिए अभी जो ऐप्स बैन किए थे उनको बैन किए थे, ठीक है, but still people were playing the game in India,
ऑन रिकॉर्ड।
Yeah, they are, they are.
Right?
Yeah, yeah.
तो बैन सोल्यूशन नहीं है, ठीक है। अब उसको ट्रैक करना अभी सिंपल सा चीज है। Every investor if is mandate KYC, today exchanges cannot use centralized KYC. If the government allows, uh, government ये centralized KYC allow कर देती है और सबका जो, जो भी इन्वेस्ट कर रहा है किसी भी एक्सचेंज पे, अगर आपका केवाईसी हो गया और आप उसका एक डेटाबेस करें और जो, अ, इसको बोल दें कि आप इतना ही इन्वेस्ट कर सकते हैं या कुछ कर सकते हैं और तरीके से रेगुलेशन ला सकते हैं, लेकिन Government के पर्सपेक्टिव से देखिए उन्होंने कहता है भाई हमें पहले तो ग्लोबल अग्रीमेंट चाहिए। वह जी ट्वेंटी में अग्रीमेंट आया, जी ट्वेंटी में सबके टाइमलाइंस आ गए twenty twenty five, twenty twenty six तक। तो अगर Government वो उसको, उसको फास्ट फॉरवर्ड भी कर सकती है, वहाँ पे लिखा हुआ है government can take their own, uh, own decisions, और लोग चाहते हैं कि government can take banning, but I think government can accelerate it also.
Yeah, yeah.
तो ये, ये पार्लियामेंट क्वेश्चंस ना रिप्लाई थोड़ा उनको बाइंडिंग हो जाता है Government, Government पे, उनका तो एक कमिटमेंट हो जाता है।
तो
Government has also spoken about the Web three जो अभी कल जो रिप्लाई आया है, जो आशीष सिंघल ने शेयर किया about Web three the entire reply so somewhere
वो कह रहे हैं कि हम हरियाणा में हरियाणा में हमें एक पैडअप वेंचर्स और ग्लोबल blockchain अलायंस के साथ हमने एक तरीके से एक एमओयू किया है।
जी जी जी।
एक्चुअली मैंने सारे जो स्टार्टअप्स थे दो महीने या ढाई महीने पहले मैंने सबको एड्रेस किया था on enterprise on blockchain solutions for enterprise. जब मैंने उनको एड्रेस किया तो एक तरीके से वो हैरान हो गए कि इतनी अपॉर्चुनिटी है। जी ट्वेंटी में डिजिटल वर्किंग ग्रुप में एक तरीके से एक हुआ था कि हम सारे जो क्वालिफिकेशंस को रिकग्नाइज करना है। उनका मैंने कहा था देखिए वो वरीड थे कि ये सब सेंट्रलाइज किसी कंट्री के साथ हो जाएगा, वो एडवांटेज ले लेंगे। मैंने कहा sir there existing solution decentralised, I मैं वेब थ्री से हूँ, डिसेंट्रलाइज्ड ऑथेंटिकेशन ऑफ क्रेडेंशियल्स, उसमें आप ऐड कर सकते हैं, जो आपने कंपनी में बैठ के भी क्रेडेंशियल्स एक्यूमुलेट किए उसको भी कर सकते हैं। तो ये सब सोल्यूशंस है, क्योंकि देखिए आगे जो होगा ना, जैसे पीटर डायमंडस है वो सिंगुलरिटी यूनिवर्सिटी के, उन्होंने कहा था दो टाइप के कंपनी होंगे, एक जो एआई यूज करते हैं, जो एआई यूज नहीं करते हैं। मेरे ख्याल आगे जा करके दो कंपनीज जो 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 नहीं करते ना वो कंपनी नहीं होंगे, वो उन्होंने कहा था, ठीक है। और यहाँ पे जो भी अभी वेब टू पे है, अगर वो ट्रांजिशन नहीं करते वेब थ्री में, वो कंपनी ही नहीं रहेगी।
गॉट ए पॉइंट सर जाते जाते मैं आपसे बस एक आखिरी सवाल पूछूँगा। सबसे बड़ी अभी तक आपको अचीवमेंट क्या लगती है इस association के बनने के बाद, जो आपको खुशी देती है चलो यार ये तो हम इस लेवल तक तो आए?
तो देखिए आप अगर आप देखें जो एडवर्टीजमेंट्स में जो डिस्क्लेमर है उसमें काफ़ी बदलाव आ गया है, और एस्कीन के साथ डायलॉग करके उसमें काफ़ी बदलाव हो गया है।
हम्म।
अगर आप देखें जो ये ए I am L और एफ आई यू रिकमेंडेशन जो पूरे हुए थे, वो भी बहुत ही बड़ा एक तरीके से अचीवमेंट है। और ये एक तरीके से कंसेंसस करना कि जी ट्वेंटी में एक तरीके से कंसेंसस हो गया कि इसलिए रेगुलेशन बनेगा, उसमें सारे जितने भी दुनिया में एसोसिएशंस हैं उन सबको एक तरीके से बधाई देनी चाहिए और बोलना चाहिए कि सबने मिल करके काम किया।
राइट, अमेजिंग। ये था आज का पॉडकास्ट दिलीप जी के साथ, Web3 association बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं association, मैंने आपको बताया और इनकी इंपॉर्टेंस, और आज आपने अभी तक देखा कि एक डायलॉग हो रहा है और उस डायलॉग के अंदर हम देख रहे हैं एक you know एक जब शुरू हुई थी association और आज जो उसकी कुछ अचीवमेंट्स हम आपने जस्ट सुना। So Dilip ji, thank you very much and I am sure कि हम आपको टाइम टू टाइम बुलाते रहेंगे <laughs> और आपसे फीडबैक लेते रहेंगे कि क्या चल रहा है, क्या डायलॉग चल रहा है, because जनता जानना चाहती है कि उन बंद दरवाजों में जब association के साथ डिस्कशन होता है तो उसमें किस तरह की, की बातचीत होती है और हम कहाँ पहुँचे हैं। Thank you sir, thank you thank you.
Thank you, thank you.